Hey everyone, welcome to Raj Economics and Commerce Classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज मैं आ गया हूं आप लोगों के बीच Mathematical Economics का एक नए वीडियो को लेकर के, जिसमें डिस्कस करने वाले हैं about profit maximization under multi product firm. ठीक है, देखिए होता क्या है ना, अगर एक कोई फर्म है जो मल्टी प्रोडक्ट बनाता है, वैसे सिचुएशन में profit maximization कैसे होगा। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, कोई भी मोनोपोली फर्म हो उसका जो मोटिव होगा, ठीक है, वो मेनली क्या होगा, वो प्रॉफिट को ही मैक्सिमम करना चाहेगा। ठीक है, तो इसमें क्या है ना, सबसे पहला काम तो होगा कि हमें प्रॉफिट निकाल लेना होगा। क्या करना होगा, प्रॉफिट निकाल लेना होगा। प्रॉफिट जान मान लीजिए पाई से डिनोट करते हैं, ठीक है, तो वो क्या करना होगा, कैसे प्रॉफिट निकलता है, total revenue minus total cost से। ठीक है, कैसे करेंगे, total revenue minus total cost. Clear? देखिए ध्यान से सुनिएगा, मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट रहा हूं, डायरेक्टली एग्जांपल से डिस्कस करेंगे तो वहां से आपका जो भी डाउट होगा वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, प्रॉफिट निकालने के बाद हमारा काम क्या होगा, प्रॉफिट निकालने के बाद हम सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करेंगे प्रॉफिट को, है ना। किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे भाई, किसको डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग, मान लीजिए प्रोडक्ट हमारे पास दो प्रोडक्ट है, ठीक है, Q1 है एंड Q2 है। ठीक है, क्या है, Q1 and Q2, दो प्रोडक्ट है, मल्टी प्रोडक्ट फॉर्म है ना। तो हमारा मान लीजिए दो प्रोडक्ट है Q1 and Q2, clear. तो Q1 Q2 के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, इक्वल्स जीरो कर देंगे, जो हम लोग profit maximization पढ़े हैं, है ना। फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन आपको पता है कि डिफ्रेंशिएट कीजिए इक्वल टू जीरो कीजिए। फिर प्रॉफिट को डिफ्रेंशिएट करेंगे Q2 के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे इसको इक्वल जीरो, राइट। ध्यान रखिए इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं, इसको पाई वन बराबर जीरो है ना, मतलब Q1 के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे उसको पाई वन मान लेंगे, है ना, और पाई टू को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हम लोग क्या मान लेंगे, पाई टू मान लेंगे, ठीक है, equals to zero. Clear. Second order condition में हम लोग है ना क्या करेंगे, बॉर्डर हेसियन का जो रूल है वो अप्लाई करेंगे। वो क्या करेंगे हम लोग मान लेंगे यहाँ पे h बराबर क्या होगा, pi one one, pi one two, pi two one और पाई टू टू, है ना। इसका हम लोग इसके थ्रू हम लोग आपको अच्छे से पता होगा, इसके थ्रू हम लोग निकाल सकते हैं फंक्शन मैक्सिमम है या मिनिमम है। ध्यान से सुनिएगा, पाई वन का मतलब है first order derivative, pi one one क्या हो जाएगा, जब हम लोग पाई वन को डिफ्रेंशिएट कर देंगे फिर से Q1 के रिस्पेक्ट में, ठीक है, तो वो हमारा पाई वन वन बन जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से सेकेंड पाई टू को डिफ्रेंशिएट अगर कर देंगे Q2 के रिस्पेक्ट में तो हमारा क्या बन जाएगा, पाई टू टू बन जाएगा, ठीक है। और पाई वन को अगर हम लोग Q2 के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दें तो वो हमारा पाई वन टू बन जाएगा, जो कि हमारा पाई टू वन भी कहलाता है, ठीक है। यहाँ बेसिक चीजें ये है हमारा, है ना, जो profit maximization का रूल है वही अप्लाई करना है, ठीक है। हम लोग ज्यादा इस पे, अ, थियोरेटिकली ना जान के सीधा एग्जाम्पल पे समझते हैं तो ज्यादा क्लियर होगा। क्लियर है? देखिए कहता है रेवेन्यू फंक्शन दिया हुआ है कितना, P one into Q one plus P two into Q two. दो प्रोडक्ट है, Q1 है, Q1 का प्राइस P1, राइट, दूसरा प्रोडक्ट Q2 उसका प्राइस P2, है ना। कॉस्ट फंक्शन दिया हुआ है ये C equals two Q one square plus Q one Q two plus two Q one Q two का स्क्वायर। क्लियर है? तो हमारा काम क्या होगा, प्रॉफिट निकाल लेना। क्या काम करेंगे हम लोग, सबसे पहला प्रॉफिट निकाल लेंगे। प्रॉफिट कैसे निकलेगा, अगर प्रॉफिट निकालने की बारी यहाँ पे आए, ठीक है, तो इसको पाई लिख लेते हैं, है ना। पाई बराबर क्या हो जाएगा, revenue function minus cost function, ठीक है। रेवेन्यू फंक्शन क्या दिया हुआ है हमारे पास, रेवेन्यू फंक्शन दिया हुआ है P one Q one plus P two Q two minus two Q one का square minus Q one Q two minus two Q two का स्क्वायर, है ना। देखिए रेवेन्यू फंक्शन माइनस कॉस्ट है तो माइनस इसमें सीधा कर दिए तो minus two Q one square हो गया, minus Q one Q two minus two Q two का स्क्वायर। क्लियर है? ये हमारा प्रॉफिट फंक्शन निकला। अब हमें क्या करना है, अब हमें डिफ्रेंशिएट करना है प्रॉफिट को किसके रिस्पेक्ट में, Q1 के रिस्पेक्ट में, इक्वल्स जीरो, राइट। क्या हो जाएगा हमारा, जिसको हम लोग यहाँ पे पाई वन मान लेते हैं, ठीक है, यहाँ क्या मान लेते हैं, पाई वन, ठीक है। देखिए पाई वन कहीं कहीं आप सुनिएगा कि प्रॉफिट ऑफ फर्स्ट फर्म, ऐसा नहीं है, यहाँ पे फर्म एक ही है तो हम लोग मान के चल रहे हैं पाई वन। पाई वन का क्या मीनिंग बताया मैंने, पाई वन का मतलब मैंने बताया कि यहाँ पे डिफ्रेंशिएट जब कर रहे हैं प्रॉफिट को Q1 के रिस्पेक्ट में, क्या आएगा, P Q one है, P one Q one है तो सिर्फ P1 बचेगा, चूंकि Q1 का Q1 के रिस्पेक्ट में वन हो जाता है। यहाँ पे कहीं Q1 नहीं है तो खत्म, पूरा जीरो हो गया। माइनस टू क्यू टू का स्क्वायर है तो फोर क्यू वन बचेगा, है ना। फिर यहाँ पर कितना है, माइनस क्यू टू बचेगा, चूंकि क्यू वन का वन हो जाता है। क्लियर। फिर इसको सॉल्व कर देंगे, क्यू टू क्यू टू का स्क्वायर, यहाँ पर भी हमारा क्यू वन नहीं है तो वो हमारा हो गया जीरो। क्लियर, इक्वल्स जीरो। ठीक है, क्या आ जाएगा, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, हम लोग सिंपली लिख देंगे क्या, P one equals four Q one plus Q two. Clear है? ये हमारा मान लीजिए इक्वेशन नंबर हो गया वन। ठीक है, अब क्या करना है, अब पाई टू निकालेंगे। पाई टू का मतलब क्या हो गया, प्रॉफिट को डिफ्रेंशिएट करते हैं Q2 के रिस्पेक्ट में इक्वल जीरो, राइट। जब डिफ्रेंशिएट करेंगे Q2 के रिस्पेक्ट में क्या आएगा, सिर्फ P2 बचेगा यहाँ पे पहले, क्योंकि ये पूरा कैंसल, ठीक है। Q2 का Q2 के रिस्पेक्ट में होगा वन, तो बचा P2, यहाँ पे इसमें भी नहीं है Q2 तो ये भी कैंसल, माइनस क्यू वन बचा है ना, और उधर माइनस फोर क्यू टू बचा। क्लियर है? इसको अगर सिंप्लीफाई करके इक्वल टू जीरो, तो इसको सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो लिख सकते हैं P2 equals Q one plus four Q two. Clear है? This is our equation number one, है ना। अब अगर इक्वेशन वन टू को सॉल्व करें, मतलब इक्वेशन वन हमारा कितना है, P1 equals four Q one plus Q two, और इक्वेशन टू कितना है, P2 equals Q one plus four Q two. कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, यहाँ पे क्या करते हैं ना, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे इसमें वन और इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे इंटू फोर, ठीक है। बस वैसा ही जो सिंपल सॉल्यूशन होता है इक्वेशन का, ठीक है। क्या हो गया, P1 equals four Q one plus Q two, इधर हो गया four P two equals four Q one plus sixteen Q two. Clear है? अब यहां से सॉल्व किया जाए इसको तो क्या होगा, देखिए तो सॉल्व करने पर क्या इसका आएगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पर ना थोड़ा सा मैं इसको आ, लिख दे रहा हूँ, इधर यहाँ पे माइनस हो जाएगा, यहाँ पर भी माइनस, यहाँ पर भी माइनस, ठीक है। क्या बचेगा, यहाँ बचेगा P1 one minus four P two, थोड़ा सा छोटा लिखा जा रहा है, मैं इसको इधर लिख दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए इसमें से अगर लिखा जाए तो क्या आएगा, आएगा हमारा P1 minus four P two. Clear? Equals क्या होगा, इक्वल होगा फोर क्यू वन, ये पूरा कैंसिल हो गया, इक्वल्स यहां बचेगा माइनस फिफ्टीन क्यू टू बचेगा, ठीक है। तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं क्यू टू इक्वल्स कितना आया, क्यू टू इक्वल आपका आ गया simply P one minus four P two by minus fifteen, या फिर इसको लिख सकते हैं क्यू टू इक्वल्स माइनस ऊपर ले जाइए तो minus P one plus four P two by fifteen. Clear? ये हमारा क्या हो गया, equilibrium quantity of second product, ठीक है। क्लियर है? मुझे उम्मीद है यहां तक दिक्कत नहीं होना चाहिए। ये Q2 आ गया, Q2 हमारा बिल्कुल यही आंसर है, है ना। हाँ, अब हमें क्या करना है, P Q1 निकालना है, तो ये वैल्यू किसी इक्वेशन में पुट कर देते हैं, putting this value in equation one, ठीक है। Putting this value, this value in equation 1, ठीक है। मतलब ये वाला जो वैल्यू Q2 का है इक्वेशन 1 में पुट कर देते हैं, तो इक्वेशन 1 क्या है, P1 equals, P1 equals फिर क्या है four Q one plus Q two, four Q one plus Q two के जगह पे क्या पुट कर देते हैं, Q2 यहाँ पे पुट कर देंगे minus P one, minus P one plus four P two by fifteen, ये पुट कर देंगे, है ना। Q2 का वैल्यू यही आया है ना, Q2 का वैल्यू बिल्कुल यही वाला है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहां से इसको सॉल्व करने पे P1 equals four Q one, इसको पूरा का पूरा एक साथ ले लेते हैं ना, तो इसको सॉल्व कर देंगे, होल डिवाइड में आ गया हमारा, या फिर इसको ऐसा ना करके सीधा हम लोग ऐसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसको ना सिंपल वे में कर देते हैं, है ना। क्या हो गया हमारा, सीधा सीधी लिख सकते हैं four Q one equals P one minus, ये प्लस में उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, minus P one plus four P two by fifteen, है ना। तो क्या हो जाएगा फोर क्यू वन इक्वल्स फिफ्टीन ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे fifteen P one whole divide में फिफ्टीन ले लेते हैं, माइनस यहाँ पे माइनस पी वन है प्लस फोर पी टू है, ठीक है। क्या हो जाएगा फोर क्यू वन इक्वल्स हमारा आ गया fifteen P one plus P one minus four P two by fifteen, clear. तो क्या होगा four Q one equal sixteen P one minus four P two by fifteen. अब अगर हम लोग सॉल्व करें तो यहाँ लिख सकते हैं क्यू वन इक्वल्स लिख सकते हैं क्या, sixteen P one minus four P two by four into fifteen, है ना। देखिए तो न्यूमरेटर में फोर कॉमन है ना, तो कॉमन निकाल सकते हैं, क्यू वन इक्वल्स कॉमन निकाल देंगे, फोर कॉमन निकालें क्या बचेगा four P one minus P two by four into fifteen, है ना। ये फोर फोर कैंसिल हो गया, क्या बचेगा Q one equals four P one minus P two divide में कितना आ गया फिफ्टीन, क्लियर है। ये हमारा क्या आया Q1 का वैल्यू, है ना। यहां तक मुझे उम्मीद है कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। Q2 का वैल्यू हमारा आ चुका था यहाँ पे पहले ही, ये Q2 का वैल्यू था, है ना।
ये हमारा क्या है, ये हमारा Q2 का वैल्यू है, और ये जो हमारा अभी आया ये ये हमारा Q1 का वैल्यू है। तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग आउटपुट क्या हो गया, Q1 this and Q2 ये हमारा पहले जो निकाला वो, ठीक है। अब क्या होता है, क्या फंक्शन यहाँ मैक्सिमम है या नहीं है, तो बॉर्डर हेसियन लगा सकते हैं। क्या बॉर्डर हेसियन के लिए क्या चाहिए, पहले हमको प्रॉफिट पाई वन वन चाहिए। मतलब पाई वन वन का मतलब क्या हुआ, जब हम लोग डिफ्रेंशिएट किए थे इसको फिर से Q1 के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो इसको Q1 के रिस्पेक्ट में अगर डिफ्रेंशिएट करो तो कितना आएगा, देखिए तो ये तो जीरो हो जाएगा, यहाँ माइनस फोर बचेगा, फिर ये भी जीरो, तो सिर्फ कितना आएगा माइनस फोर, ये बचा माइनस फोर, क्लियर। और क्या आएगा, और उसके बाद पाई टू टू कितना होगा, इसको Q2 के रिस्पेक्ट में करेंगे, ये भी माइनस फोर आएगा हमारा, पाई टू टू जो है वो भी माइनस फोर आएगा। ये आप खुद से जरूर सॉल्व करके देख लीजिएगा, है ना, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, है ना। फिर पाई वन टू क्या होगा, पाई वन टू का मतलब पाई वन को Q2 के रिस्पेक्ट डिफरेंशिएट करो, माइनस वन आएगा, कितना आएगा माइनस वन, है ना। तो हेसियन डिटर्मिनेंट में अगर इसको पुट किया जाए तो क्या होगा, तो पाई वन टू ही हमारा पाई टू वन होता है, क्लियर। क्या होगा माइनस फोर, फिर माइनस वन, माइनस वन और माइनस फोर, यही है ना। क्या आएगा देखिए तो ये हमारा आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन आ गया, सॉल्व करेंगे तो इसको सिक्सटीन आ गया, सिक्सटीन माइनस माइनस वन कितना आएगा फिफ्टीन, है ना। यही हमारा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, बिल्कुल ठीक है। तो यहां से क्या कंक्लूजन निकला, ध्यान से देखिए, मैं थोड़ा सा साइड में लिख दे रहा हूं, है ना। अगर हम बात करें फर्स्ट ऑर्डर का तो वो कितना है, एच वन कितना है हमारा, वो है माइनस फोर, कितना है माइनस फोर, जो कि लेस देन जीरो है। और सेकेंड ऑर्डर का हेसियन डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना आया फिफ्टीन, कितना आया फिफ्टीन, जो कि ग्रेटर देन जीरो। तो फंक्शन क्या होगा, मैक्सिमम होगा, ठीक है। आपको पता ही होगा फर्स्ट ऑर्डर अगर लेस देन जीरो हो, second order greater than zero हो, है ना, तो फंक्शन वहां होता है मैक्सिमम, ठीक है, क्लियर है। तो चलिए ये था आपका एक क्वेश्चन, इसमें मुझे उम्मीद है समझ में आपको आया होगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। कहता है demand function of the monopolist firm दिया हुआ है Q1 ये Q2 ये, मतलब दो प्रोडक्ट है Q1 Q2, उनका डिमांड फंक्शन दिया हुआ है, cost function is also given, right. अब कहता ये है, देखिए अगर ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन में तो समझ में आपको ये आएगा कि कॉस्ट फंक्शन में Q1 Q2 independent variable है, डिमांड फंक्शन के केस में ये डिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है। तो सबसे पहले हमको ना इन्हें कन्वर्ट करना होगा किसमें, Q1 Q2 को हम लोग इंडिपेंडेंट ही बना देते हैं, कॉस्ट फंक्शन के अकॉर्डिंगली अगर आप सॉल्व कीजिएगा ज्यादा इजी रहेगा, ठीक है।
तो क्या करना होगा, देखिए ध्यान से, सबसे पहला काम क्या कीजिए वो समझिए। अगर क्वेश्चन अगर इस तरह दिया हुआ तो अगर P1 equals function of Q1 रहता या और दूसरा का P2 equals function of Q Q2 रहता तो कोई समस्या ही नहीं था, है ना। लेकिन यहाँ पे Q1 is the function of P1 P2 है, ठीक है। ऐसा केस अगर रहे इस तरह, अगर इस तरह दिया है P1 P2 दिया हुआ है तब कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे इस तरह से नहीं है ना, तो ऐसे केस में पहले हमें Q1 और Q2 को इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रूप में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए क्या करेंगे सबसे पहले, देखिए यहाँ से अगर हम क्वेश्चन देखें, दो डिमांड फंक्शन यही था हमारा, तो यहाँ से देखिए तो Q2 में से अगर हम लोग P2 को इधर निकाल दें, है ना, P2 को इधर कर दें तो क्या हो जाएगा, 15 plus P1 minus Q2 होगा कि नहीं होगा। अब ये वैल्यू हम लोग पहला इक्वेशन में पुट कर देते हैं इसमें, ठीक है। क्या हो जाएगा, Q1 equals forty minus two P one plus P two के जगह पे क्या पुट होगा, 15 plus P one minus Q two. Clear है, क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा Q1 equals fifty five forty plus fifteen और माइनस पी वन और माइनस क्यू टू। क्लियर है। अगर हम लोग P1 उधर कर दें क्या होगा, P1 इधर आ गया प्लस हो गया, P1 equals क्या होगा, 55 माइनस क्यू वन को इधर ले गए तो minus Q one minus Q two. Clear है। ये हमारा पहला डिमांड फंक्शन हो गया, फर्स्ट वाला, ठीक है। ये वाला अब ये जो अब चूंकि देखिए यहाँ पे क्या है, P2 बराबर क्या था हमारा, P2 equals fifteen plus P one minus Q two था, तो P1 के जगह पे ये इक्वेशन वन का वैल्यू पुट कर देंगे। P2 बराबर क्या हो गया, 15 प्लस P1 कितना है, 55 minus Q one minus Q two minus Q two, ठीक है। क्या आ जाएगा, P2 equals fifteen और फिफ्टी फाइव हो गया 70, 70 minus Q one minus two Q two. Clear है। ये हमारा सेकेंड इक्वेशन हो गया, तो ये सेकेंड डिमांड फंक्शन हो गया, ठीक है। इसको इक्वेशन नहीं, ये सिंपली ये फर्स्ट डिमांड फंक्शन हमारा कौन सा था, फर्स्ट डिमांड फंक्शन ये हमारा है, है ना, और सेकेंड डिमांड फंक्शन हमारा ये वाला है। क्लियर है। अब क्या करना है, हमारा सवाल है प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग आउटपुट लेवल निकालना, इक्विलिब्रियम प्राइस निकालना और मैक्सिमम प्रॉफिट क्या होगा वो निकालना। क्या करेंगे भाई इसके लिए हम सबसे पहला काम क्या करते हैं, हम लोग टोटल रेवेन्यू निकाल लेते हैं यहाँ पे फिलहाल।
टोटल रेवेन्यू होगा P one into Q one plus P two into Q two. Clear? देखो टोटल रेवेन्यू बराबर होता है प्राइस इंटू क्वांटिटी, ठीक है। यहाँ पे दो प्राइस है, दो प्राइस है, दो क्वांटिटी है, तो P one into Q one plus P two into Q two. क्या होगा टी आर? पी वन हमारे पास दिया हुआ था ना, पी वन कितना है 55, 55 minus Q one, 55 minus Q one minus Q two. Clear है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। Into Q one plus P two कितना है, पी टू हमारा 70 minus Q one, 70 minus Q one minus two Q two. Clear, ये हमारा यही है ना, हाँ बिल्कुल यही है, इंटू क्यू टू। ये हमारा टोटल रेवेन्यू निकल गया टी आर। तो क्या होगा, क्यू वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो 55 Q one minus Q one का square minus Q one Q two, ठीक है, प्लस अब 70 को 70 Q two minus Q one into Q two minus two Q two का स्क्वायर। क्लियर? या फिर हम लोग बोल सकते हैं टी आर इक्वल्स कितना आ गया, टी आर इक्वल टू हमारा हो गया यहाँ पे आ, हाँ कुछ चेंज तो ज़्यादा कुछ हुआ नहीं, 55 Q one minus Q one का square minus two Q one Q two हो जाएगा, चूंकि क्यू वन क्यू टू दो जगह पे है, ठीक है, कम हो गया, plus seventy Q two minus two Q two का स्क्वायर। क्लियर? अब हमें निकाल, हमारे पास कॉस्ट फंक्शन भी दिया हुआ है। कॉस्ट फंक्शन क्या दिया हुआ था, कॉस्ट फंक्शन दिया, देखिए Q one equal C equal कितना दिया है, क्यू वन का स्क्वायर, क्यू वन का square plus Q one Q two plus Q one Q two और क्या है, प्लस क्यू टू का स्क्वायर प्लस क्यू टू का स्क्वायर। क्लियर है? अब देखिए सबसे पहला काम होगा कि हमें प्रॉफिट निकालना है। तो प्रॉफिट कैसे निकलेगा भाई, प्रॉफिट को पाई मान लेते हैं। प्रॉफिट कैसे निकलेगा, टी आर माइनस कॉस्ट, मतलब total revenue minus total cost. Clear है? तो क्या होगा देखिए 55 Q one minus Q one का square minus two Q one Q two plus seventy Q two minus two Q two का स्क्वायर माइनस कॉस्ट फंक्शन में क्या है, क्यू वन का square minus Q one Q two minus Q two का स्क्वायर। ठीक है, तो प्रॉफिट हम लोग अगर इसको अरेंज करके लिखा जाए क्या हो जाएगा, देखिए तो 55 Q1, ठीक है, Q1 का स्क्वायर यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, कितना हो जाएगा? माइनस टू क्यू वन का स्क्वायर, ठीक है, minus two Q one Q two यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी क्यू वन क्यू टू है, तो माइनस में प्लस हो गया, तो minus three Q one Q two, clear. फिर प्लस हो गया सेवेंटी क्यू टू, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यहाँ तक। Q two square Q two square दो जगह है, तो माइनस थ्री क्यू टू का स्क्वायर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। This is the profit function, कितना आया है? 55 क्यू वन, चलिए मैं थोड़ा मैच कर ले रहा हूँ, प्लस सेवेंटी क्यू टू बिल्कुल है, ठीक है, minus three Q one Q minus two Q one का स्क्वायर और माइनस थ्री क्यू टू का स्क्वायर, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये हमारा प्रॉफिट फंक्शन निकल गया है, क्लियर है। अब यहाँ तक कोई समस्या नहीं है। अब हमारा काम क्या है, वही अभी जो मैंने किया था, फाइव वन इक्वल्स क्या होगा, डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग प्रॉफिट को किसके रिस्पेक्ट में, Q1 के रिस्पेक्ट में, इक्वल्स जीरो, राइट। तो Q1 के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं इसको हम लोग, है ना, इसको Q1 के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, कितना आएगा 55, देखिए यहाँ पर भी Q1 है, 55 हो जाएगा, यहाँ माइनस फोर क्यू वन हो जाएगा, क्या हो गया 55 माइनस माइनस क्या था four Q one, four Q one, फिर क्या है यहाँ पर भी है तो माइनस थ्री क्यू टू बचेगा, माइनस थ्री क्यू टू बचेगा, क्लियर। बाकी कहीं तो बचे कुछ बचेगा नहीं क्योंकि बाकी क्यू वन कहीं नहीं है, ठीक है, तो इक्वल्स जीरो, या फिर इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 55 equals four Q one plus three Q two, ये हो गया इक्वेशन नंबर वन, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें सेकेंड प्रॉफिट निकालना होगा, क्या निकलेगा, ये फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन है हमारा, ठीक है ना, क्यू टू, क्लियर, ये हमारा फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन है, राइट, ये हमारा सेकेंड ऑर्डर कंडीशन, सॉरी ये भी फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन के अंतर्गत ही सारा चल रहा है, ठीक है। सेकेंड ऑर्डर कंडीशन में डायरेक्टली हम लोग जो मल्टी वेरिएबल केस में मैक्सिमम मिनिमा जैसे सॉल्व करते हैं वैसे निकाल सकते हैं, या फिर सीधा सीधी बॉर्डर हेसियन का जो है रूल वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे इक्वल्स, अगर हम लोग Q2 के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें तो यहाँ बचेगा सबसे पहले minus three Q one, minus three Q one, आप लिखते चले जाइएगा आप लोग तभी ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है, प्लस सेवेंटी और minus plus seventy minus six Q two, देखिए इसका डिफ्रेंशिएट किए तो सिक्स क्यू टू आएगा ना, बिल्कुल आएगा, इक्वल टू जीरो। क्या हो जाएगा, ये हो गया हमारा seventy equals three Q one plus six Q two, है ना, ये इक्वेशन नंबर हो गया हमारा टू। कौन सा इक्वेशन है हमारा, इक्वेशन नंबर टू। अब अगर इक्वेशन वन टू को सॉल्व किया जाए, इक्वेशन वन कितना है 55 इक्वल्स Four Q one plus three Q one और क्यू सेकेंड इक्वेशन है seventy equals three Q one plus six Q two. Clear है? ये क्यू टू है, है ना? ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो सॉल्व करने के लिए क्या, इसमें मान लो टू मल्टीप्लाई कर देते हैं, कितना आएगा 110 equals eight Q one plus six Q two. इसमें यहाँ पे वन मल्टीप्लाई कर देंगे, इसमें कोई कुछ चेंजेस नहीं होगा। तो seventy equals three Q one plus six Q two, क्या बचेगा, माइनस माइनस माइनस, तो वन हंड्रेड टेन में सेवेंटी गया, कितना बचेगा फोर्टी इक्वल्स, यहाँ बचेगा फाइव क्यू वन, ये पूरा कैंसिल हो गया, ठीक है। तो इस हिसाब से क्यू वन कितना आया, क्यू वन इक्वल्स गया फोर्टी बाय फाइव हो गया एट, ठीक है। क्यू वन हमारा कितना आ गया, एट आ गया, क्लियर है, ठीक है। चलो अब हम लोग इसका वैल्यू पुट कर देते हैं इक्वेशन नंबर वन में। इक्वेशन वन कितना है, fifty five equals four Q one, तो क्यू वन की जगह एट पुट कर देते, इक्वेशन वन यही है ना जी। तो fifty five minus four Q one plus three Q two कितना बचेगा, फोर्टी फाइव, फिफ्टी फाइव माइनस ये एट फोर जा थर्टी टू, इसको माइनस कर देंगे इधर, thirty two equals three Q two, कितना आएगा थ्री क्यू टू इक्वल्स इतना बच गया हमारा, ये बच गया हमारा ट्वेंटी थ्री। क्लियर, ट्वेंटी थ्री हो ना, यस, फाइव में थ्री गया, बिल्कुल ट्वेंटी थ्री होगा। तो क्यू थ्री कितना आएगा हमारा, सॉरी क्यू टू कितना आएगा हमारा, ट्वेंटी थ्री बाय थ्री। क्लियर है, यहां तक कोई समस्या तो नहीं है। चलिए, अगर यहां तक आपका आ गया, ठीक है, तो अब हमारे पास पहला को तो आंसर मिल गया हमारे, हमारा क्या था पहला आंसर, पहला क्वेश्चन क्या था हमारा, पहला क्वेश्चन था प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग आउटपुट लेवल, जो क्या निकला, Q1 हमारा आया 8 और Q2 कितना आया हमारा 23 बाय थ्री। क्लियर, ये हमारा आ गया पहला का आंसर, ए वाला का। बी है इक्विलिब्रियम प्राइस निकालिए, तो भाई इक्विलिब्रियम प्राइस निकाल देते हैं। यहाँ P1 है ना, P1 के जगह पे पुट कर दें 55 माइनस क्यू वन कितना है 8 माइनस ट्वेंटी थ्री बाय थ्री, क्या होगा 55, 55 में 8 पहले चला गया है, ठीक है, इसको डायरेक्टली सॉल्व कर लेते हैं ना, 55 को Forty seven minus twenty three by three, that is क्या होगा, थ्री ओवरऑल लीजिए, कितना होगा, वन टू बचा ट्वेल्व और वन थर्टीन, वन थर्टी वन, ठीक है। चेक कर लीजिए, आप लोग भी कर लीजिएगा। वन फोर, वन फोर्टी वन कितना आएगा, वन थर्टी वन नहीं, one forty one, clear. Three into forty seven तो one forty one minus twenty three, clear. क्या आएगा, one forty one minus twenty three कर देंगे, one one eight by three, clear. ये हो गया हमारा पी वन, ये क्या हो गया पी वन, ठीक है। अब इक्विलिब्रियम प्राइस निकालिए, पी टू क्या होगा, seventy minus eight minus two into twenty three by three, क्या आएगा, सिक्सटी टू माइनस, हाँ यहाँ हो गया फोर्टी सिक्स बाय थ्री, जो सॉल्व करने पे कितना आएगा, six one eighty six minus forty six by three, कितना आएगा, सिक्स में सिक्स गया जीरो, एट में फोर गया four, one forty by three, clear. ये हो गया हमारा पी टू। तो इक्विलिब्रियम प्राइस भी निकल गया, ठीक है। एक काम जो मैं आप पे छोड़ रहा हूं वो क्या है, कहता है मैक्सिमम प्रॉफिट निकालिए, ठीक है। तो प्रॉफिट का इक्वेशन हमारा कितना था जी, अगर देखिए प्रॉफिट का इक्वेशन यही है ना, ये प्रॉफिट का इक्वेशन था। आप अगर लिखते जा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। जहां Q1 है और Q2 है, वैल्यू पुट कर दीजिए, Q1 का 8 और Q2 का 23/3, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये था मल्टी प्रोडक्ट मोनोपोली का सिचुएशन, ठीक है। अगर और भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे तो वी विल डिस्कस, है ना। आज का यहीं तक, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।